Hello everyone, welcome to my channel Steno Tubers. और आज हम बात करने वाले हैं currentaffairs के लिए, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे थे मुझे कि कब से कब तक का करंट तैयार करें कि एग्ज़ाम में काम आए। तो इस चीज़ पे मैंने एक चीज़ तैयार करी है, होप कि आपको ये हेल्प कर सके। तो जैसा कि हमने SSC CHSL में देखा है कि जो करंट पूछी गई है वो लास्ट ईयर की ज़्यादा पूछी गई है, यानी कि 2019 की। तो आ, मेरे अकॉर्डिंग अगर ये पेपर पहले ही बन गया होगा तो पॉसिबल है कि वो लास्ट ईयर की ही पूछी गई होगी, और अगर नहीं भी बना होगा या इस बार नया बना होगा तो इस साल की थोड़ी बहुत करंट तो होनी चाहिए थी। बट कोई रिस्क ना लेते हुए हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि हम तैयारी अपनी पूरी कर सकें, और तैयारी पूरी होगी तभी कहीं से भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसको कर सकते हैं। ठीक है, तो strategy for current affairs SSC stenographer 2019 हम आज बात कर लेते हैं कि कैसे आपको किस टाइम का करंट अफेयर तैयार करना है ताकि आप एग्ज़ाम में क्वेश्चंस जो है वो सही कर सकें। तो लेट्स मूव। पहले हम मैं बात कर लेती हूँ उन बच्चों की जिनका सिलेबस अभी भी थोड़ा बहुत बचा हुआ है और वो अभी भी उसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कैटेगरी वाइज बच्चे होते हैं, किन्हीं का सिलेबस तैयार होता है, किसी का सिलेबस अभी बाकी होगा, कोई बिल्कुल रेडी होगा और सिर्फ प्रैक्टिस पे ध्यान दे रहा होगा। तो मैं कैटेगरी वाइज बात कर लेती हूँ, आप जिस भी कैटेगरी में आएंगे आप उसको फॉलो कर लीजिएगा। ओके, तो syllabus is still left and you are trying to cover it. तो मैं बताना चाहूँगी कि अगर आपके पास टाइम नहीं है उतना और अगर आप इंग्लिश और रीजनिंग पे भी तैयारी करने में लगे हुए हैं तो आप कोशिश करिए कि आप लास्ट सिक्स मंथ्स का करंट कवर कर लीजिए। ठीक है, तो जैसे कि मेरे पास भी टाइम नहीं था लास्ट टाइम जब मैंने पेपर दिया, क्योंकि थोड़ा सा मुझे आइडिया भी नहीं था, बट अगर आप लास्ट सिक्स मंथ्स के भी currentaffairs तैयार कर लेते हैं तो पॉसिबल है कि आप नॉर्मल क्वेश्चन सही कर सकते हैं। ओके, अब मैं बात कर लेती हूँ उन बच्चों की जिनका सिलेबस हो गया है और अब वो एवरेज परफॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, तो उनके लिए मैं ये बताना चाहूँगी कि आप जनवरी 2020 से नवंबर 2020 तक currentaffairs तैयार कर लीजिए। ठीक है, लगभग ये 11 महीने हो गए। तो अगर आपका सिलेबस ऑलमोस्ट फिनिश्ड है और आप अभी भी एवरेज परफॉर्म कर रहे हैं, ज़्यादा अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको इधर भी थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। ठीक है, देखिए वो बच्चे जिनकी इंग्लिश पूरी रेडी है, जिनकी रीजनिंग पूरी रेडी है, तो उनके लिए प्रॉब्लम नहीं आती है। प्रॉब्लम आती है उन बच्चों के लिए जिनके लिए इंग्लिश भी नहीं रेडी है अभी और रीजनिंग भी नहीं रेडी है। तो जब आप ये दो सेक्शन नहीं रेडी कर पाए हैं तो इस सेक्शन पे आना तो एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होती है, क्योंकि ये ऐसा सेक्शन है जहाँ से कहीं से भी क्वेश्चन आ जाएंगे, आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो मेरे अकॉर्डिंग आप जनवरी 2020 से लेकर नवंबर 2020 तक का करंट तैयार कर लीजिए। ठीक है, अब बात करते हैं उन बच्चों की जिनका सब कुछ फिनिश है, ऑल डन, और वो स्कोर करना चाहते हैं मोर देन एवरेज, ठीक है। That means कि आप मान सकते हैं ट्वेंटी फाइव प्लस, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव प्लस आप आउट ऑफ फिफ्टी स्कोर करना चाहते हैं, तो अगर मेरी एडवाइस आप माने तो इस ईयर की तो आपको करंट तैयार करनी ही करनी है, यानी कि जनवरी दो हज़ार बीस से नवंबर दो हज़ार बीस। और नवंबर दो हज़ार बीस आप सोच रहे होंगे कि जस्ट दिसंबर में पेपर है और ये बोल रही हैं कि नवंबर दो हज़ार बीस का करंट तैयार करो, तो हाँ, मैंने ये चीज़ नोटिस करी है कि आ, मैंने लास्ट ईयर का पेपर जो देखा था उसमें जो फरवरी में हमारा पेपर हुआ था ऑनलाइन मोड में, तो उसमें यहाँ तक कि जनवरी तक का भी करंट पूछा गया था। तो कोई भी रिस्क ना लेते हुए, कोई भी चांस ना लेते हुए आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप एक एक चीज़ अच्छे से तैयार कर लें, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि इस साल का करंट रेडी करना ही करना है, बाकी आप लास्ट ईयर का जनवरी दो हज़ार उन्नीस से दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक का करंट भी प्रिपेयर रखें, ठीक है। अगर आपको अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं, यानी कि मोर देन एवरेज मार्क्स अगर आप चाह रहे हैं स्कोर करना, तो आपको ये तैयार करना ही पड़ेगा, ठीक है। चाहे वो आप शॉर्ट नोट्स के ज़रिए तैयार करिए, चाहे वो वीडियोस के ज़रिए तैयार करिए, चाहे वो कोई मैगज़ीन, बुक या कैसे भी तैयार करिए, बट आपको तैयार करना पड़ेगा ये, क्योंकि currentaffairs काफ़ी मेजर रोल प्ले करने लगा है अब, ठीक है। तो ये तीन कैटेगरी के लोग हो गए, आप देख लीजिएगा आप किस कैटेगरी में आते हैं, आप उस अकॉर्डिंग तैयार कर लीजिए। और जिनको बिल्कुल ही नहीं पढ़ना है, जिनके लिए बिल्कुल न्यू है सारा करंट, तो मैं उनके लिए एक ही सलाह देना चाहूँगी कि आप कोई ईयरली मैगज़ीन या लास्ट सिक्स मंथ्स की कोई मैगज़ीन आती है करंट की, वो ले लीजिए और उसको एक बार उससे थ्रू आउट हो लीजिए, गो थ्रू हो लीजिए उससे कि क्या क्या चीज़ें कैसे कैसे हुई हैं, वो थोड़ा बहुत आपके माइंड में डेटा फीड हो जाएगा और बाकी आप वहाँ पे कैसा परफॉर्म करते हैं ये डिपेंड करता है, ठीक है। तो जिनको जिनको लगता है कि उनकी बिल्कुल तैयार नहीं है तो वो ये काम कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी ऑलमोस्ट दो मंथ्स बचे हैं, तो दो मंथ्स बहुत होते हैं तैयारी करने के लिए, ओके। और ये आ, मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि current affairs play a major role in exams nowadays. चूँकि आपको पता है कि currentaffairs अब काफ़ी अच्छा रोल प्ले करने लगे हैं, क्योंकि जब से टीसीएस पेपर कराती है तो हमने देखा है कि इसका पार्ट काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। So you must prepare them smartly. तो आपको ये थोड़ा स्मार्टली प्रिपेयर करना है और हर एक चीज़ भी नहीं पढ़नी है, क्योंकि दुनिया जहान में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप पूरा कवर नहीं कर सकते। तो आपको स्मार्टली तैयार करना है और थोड़ा सा डिटेल में भी तैयार करना है उसको, जिस चीज़ को आप तैयार करें। जैसे मैंने अपने पहले वीडियोस में ये चीज़ बताई है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जनरल अवेयरनेस के लिए, तो मैंने ऑलरेडी वो अपलोड करके रखा है। I think कि चार वीडियोज़ हैं उस सीरीज़ में, आप उसको देख सकते हैं कि क्या क्या टॉपिक्स पूछे गए थे लास्ट ईयर, तो वो आपको हेल्प कर सकते हैं, okay. But do not rely on them completely if you want to score thirty plus. और बट ये भी है कि आप उस पर कम्प्लीटली डिपेंड नहीं हो सकते अगर आप थर्टी प्लस स्कोर करना चाहते हैं, क्योंकि आई थिंक फिफ्टीन या ट्वेंटी अराउंड क्वेश्चन जो है वो करंट के रहते हैं। और हो भी सकता है कि थोड़ा सा रोल कम भी हो जाए इस बार, क्योंकि कुछ कहा नहीं जा सकता, ऐसा हमें बताया नहीं जाता है क्वेश्चन वाइज कि इस इस सेक्शन के इतने क्वेश्चन आएंगे या जनरल अवेयरनेस या सॉरी जीएस के इतने क्वेश्चन आएंगे।
तो आपको और भी सेक्शंस पे ध्यान देना पड़ेगा। Prepare other sections as well like general science, static part etcetera. तो आपको स्टेटिक पार्ट पे भी फोकस करना है, जनरल साइंस पे भी फोकस करना है, और भी चीज़ें जो आपके आसपास हैं करंट से हटके हैं थोड़ी, वो भी आपको थोड़ा फोकस करना है, फैक्ट्स पे फोकस करना है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम करंट पढ़ते हैं और उसमें फैक्ट्स भी कई सारे होते हैं, लेकिन हम उसको वो छोड़ देते हैं, बट वो नहीं छोड़ना है, आपको वो भी तैयार करना है। तो uh, मेरा मेन uh, जो मोटो है कहने का वो ये है कि Currentaffairs पे डिपेंड रहिए, ठीक है। जैसे कई लोग बहुत परेशान हैं तो uh, मुझे कमेंट आ रहे थे कि uh, मैम uh, कितने कब से कब से कब तक का तैयार करूँ, मेरा सिक्स मंथ का तैयार है तो मैं इसका तैयार कर लूँ, ये कर लूँ, वो कर लूँ। तो ठीक है, मतलब रहिए, डिपेंड रहिए, लेकिन और भी सेक्शंस को ध्यान में रखते हुए डिपेंड रहिए, ओके। और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एक टिप की जो मुझे लगा कि देनी चाहिए क्योंकि मैंने यूज़ करी थी और बहुत काम आई थी ये मेरे। तो please write down the questions of current affairs from the mock test and revise them before your exam. तो मैं ये कहना चाह रही हूँ बेसिकली कि जब आप मॉक टेस्ट देते हैं कोई टेस्ट सीरीज़, तो बेसिकली अब आप दे ही रहे होंगे क्योंकि दो महीने बचे हैं। तो आप जब उसमें कोई करंट का क्वेश्चन आपको मिलता है लाइक पीएम स्कीम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या लास्ट सिक्स मंथ्स या लास्ट वन ईयर, क्योंकि वो रहते हैं क्वेश्चंस आप देखेंगे, तो आप उसको एक काम करिए, अलग कॉपी बना के उसमें एक शॉर्ट नोट्स की तरह नोट करते जाइए वो क्वेश्चन। जैसे किसी आ, किसी का कोई चेयरमैन सेट हुआ है, कोई आ, किसी चीज़ का फाउंडर वो हुआ है, पता चला है, तो आप उसको अलग-अलग करके नोट करते जाइए ताकि जब आपका एग्ज़ाम हो उससे आप दस दिन पहले या एक हफ़्ता पहले आप उसको रिवाइज़ कर सकें। तो आ, ऐसा होगा, इसलिए ये अच्छा है क्योंकि जब आप रिवाइज़ करेंगे उन क्वेश्चंस को तो पॉसिबल है कि उनमें से कोई भी क्वेश्चन, यानी कि अगर एक भी क्वेश्चन आपका फंस गया एग्ज़ाम में तो आपका एक नंबर पक्का होगा, ठीक है। और एक एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्ज़ाम के लिए, ओके। तो आज का ये वीडियो इतना ही रहे और Currentaffairs के लिए आप बाकी अपनी तैयारी कर सकते हैं और मैगज़ीन्स आप चाहे इंग्लिश में मीडियम में से हो चाहे हिंदी मीडियम से हो, मायने नहीं रखता, आपकी तैयारी मैटर करती है। तो thanks for watching steno tubers और सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और पढ़ते रहिए। Bye bye.